Hello students, welcome back to my channel. मेरा नाम है Meena malik और आपका मेरे यूट्यूब चैनल Study lover पर स्वागत है। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जो हमारे कंडक्टर्स मींस मेटल, semiconductor और insulator हैं, उनको हम जो उनके energy band gap है उसके बेस पे कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Intrinsic semiconductor. और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए, जिससे आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो हम आज डिस्कस करेंगे Intrinsic semiconductor. जो हमारे semiconductor होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। जो हमारे semiconductor होते हैं वो टू टाइप के होते हैं। टू टाइप के कैसे? एक हमारे पास, वैसे तो हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा था, हमारे पास एलिमेंटल और compound two types of semiconductor होते हैं, लेकिन जो एलिमेंटल semiconductor हैं वो भी आगे हमारे टू टाइप्स के होते हैं। तो उसमें जो फर्स्ट टाइप है हमारा वो है Intrinsic semiconductor. तो Intrinsic semiconductor होते क्या हैं? जैसे कि अगर हम क्या करें, जो हमारे प्योर semiconductor होते हैं जिनके अंदर हम कोई भी इम्प्योरिटी ऐड ना करें, तब उन जो सेमीकंडक्टर्स को हम बोलते हैं Intrinsic semiconductor. Intrinsic semiconductor क्या होते हैं? प्योर semiconductor होते हैं जिसके अंदर कोई भी इम्प्योरिटी नहीं होती, pure semiconductor without any impurity. ठीक है। अब उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करते हैं सेकंड टाइप की, तो सेकंड टाइप है हमारे पास Extrinsic semiconductor. अब Extrinsic semiconductor में क्या होगा, हम उसके अंदर इम्प्योरिटीज़ ऐड कर देते हैं। तो आज हम ये इसके अंदर क्या होता है, इम्प्योरिटी ऐड की होती है, तो ये इम्प्योर semiconductor होता है, वो प्योर semiconductor होता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे Intrinsic semiconductor के बारे में। तो Intrinsic semiconductor की डेफिनेशन तो आपको पता लग गई कि एक प्योर semiconductor जिसके अंदर कोई भी इम्प्योरिटी नहीं होती, जो फ्री होता है इम्प्योरिटी से। ठीक है। अब यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है प्योर semiconductor की, वो किसकी वजह से होती है? जो उसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे जो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में एक्साइटेड होकर जाएंगे। जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि जो हमारे germanium और silicon का energy band gap होता है वो germanium के केस में 0.72 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है और silicon के केस में 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। और जो इनके बीच में energy band gap होता है सभी सेमीकंडक्टर्स की अगर कंबाइन करें तो वो less than 3 electron volt present होता है। तो मीन्स अगर हम इसको कुछ एनर्जी प्रोवाइड करवाएं तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन के एनर्जी गेन करके, thermal energy गेन करके क्या होंगे, यहाँ पे चले जाएंगे और यहाँ पे जाके ये वाले जो कंडक्शन बैंड के इलेक्ट्रॉन्स हैं ये हमारे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी में काम आ सकते हैं, electric current में काम आ सकते हैं। तो अब यहाँ पे हमें इलेक्ट्रिक जो हमारी यहाँ कंडक्टिविटी होगी वो किसकी वजह से होगी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से। और वो कैसे आ सकती है, वैलेंस बैंड से। अगर कंडक्शन बैंड में हमारे जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो जंप करके जाएं, ठीक है, एक्साइटेड हो जाएं, तो उस कंडक्टिविटी को हम क्या बोलेंगे, इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी। मीन्स एक ऐसा कंडक्ट semiconductor जो हमारा प्योर है और उसके जो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड में जब एक्साइटमेंट होगी इलेक्ट्रॉन्स की वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में, जब जो वहाँ पे कंडक्टिविटी होगी, जो करंट फ्लो करेगा, उस कंडक्टिविटी को हम इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी बोलते हैं। फिर उसके बाद हमारे पास जैसे germanium और silicon ही है हमारे एलिमेंटल semiconductor, और ये इंट्रिंसिक फॉर्म में हमें मिल जाते हैं और इनको हम जो ट्रांजिस्टर है और जो हमारी डायोड है उनको बनाने में भी हम यूज़ करते हैं। जैसे हमें पता है कि semiconductor Devices ने ही वैक्यूम ट्यूब को रिप्लेस किया था और वो डिवाइसेस जो मेनली हम पढ़ते हैं वो कौन सी हैं, डायोड और ट्रांजिस्टर हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो silicon है उसकी हम जो कॉन्फ़िगरेशन है कई बार पढ़ चुके हैं, one S two, two S two, two P six, three S two, three P two की आउटर मोस्ट सेल में फोर इलेक्ट्रॉन। ऐसे ही अगर हम germanium की बात करें, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten और four S two, four P two, तो उसके अंदर भी आउटर मोस्ट सेल में सिर्फ दो चार ही इलेक्ट्रॉन हैं। तो अब यहाँ पे क्या होगा, अगर हम क्या करें silicon या germanium की कंबाइन करके एक हम क्रिस्टल बना दें। अब क्रिस्टल क्या होगा, क्रिस्टल क्या होता है, एक अरेंजमेंट होती है, ठीक है, वेल डिफाइंड अरेंजमेंट होती है। जैसे मान लो हमने क्या किया, एक बोर्ड ले दिया और उस बोर्ड पे हमने यहाँ पे लाइंस खींच दी हमने चार पांच, और ऐसे ही यहाँ पे लाइन खींच दी। तो हमने यहाँ पे वेल डिफाइंड कर दिया, एक एटम यहाँ रखेंगे, एक यहाँ पे रखेंगे, एक यहाँ पे, एक यहाँ, एक यहाँ। तो ये क्या है हमारा लैटिस है, क्रिस्टल लैटिस। क्रिस्टल लैटिस क्या होता है, जहाँ पे हम कुछ चीज़ पुट कर सकते हैं आसान से आसान लैंग्वेज में, ठीक है। और जो हम यहाँ पे पुट करते हैं उनको हम बोलते हैं बेसिस, ठीक है। तो लैटिस प्लस बेसिस हमारा क्या बनता है, क्रिस्टल बनता है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जो हमारे ये लैटिस है इसके अंदर अगर हम यहाँ पे germanium एटम रख देते हैं, ठीक है, या फिर silicon रख देते हैं, एक जैसे रख देते हैं सारे, या तो सारे germanium या फिर सारे ही silicon, तो वो जो हमारा यहाँ पे लैटिस बन के तैयार होगा germanium के बेसिस की तर, की, की हेल्प से, उसको हम बोलेंगे यहाँ पे germanium क्रिस्टल, ठीक है। तो यहाँ पे जब germanium क्रिस्टल बनेगा तो अब हमें ये पता है कि अगर हम एक germanium का लैटिस बनाते हैं, जैसे ये बन गया हमारा germanium, अब इसके यहाँ पे सेकेंड germanium, यहाँ पे थर्ड germanium, यहाँ पे फोर्थ germanium और यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। अब इधर भी हो सकते हैं इसकी बॉन्डिंग, और यहाँ भी हो सकती है इसकी बॉन्डिंग, और यहाँ भी, ठीक है। ऐसे करके ये बॉन्डिंग कर सकते हैं आपने जो भी इसके सराउंडिंग नेबरहुड या जो भी इसके पास germanium एलिमेंट प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, अब वही केस है यहाँ पे भी, जैसे बच्चे वाला कि बच्चा अकेला तो बात करेगा नहीं, उसके लिए इंटरेक्शन के लिए एलिमेंट चाहिए तो नेबर चाहिए उसको। ऐसे ही यहाँ पे germanium को नेबर चाहिए थे। अब हमें ये पता है कि वैलेंस सेल में एक इसके चार इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन ये हो गया, एक इलेक्ट्रॉन ये हो गया, एक ये और एक ये। अगर इसको अपना जो ये ओक्टेट है, ओक्टेट मीन्स जो इसका जैसे मतलब यहाँ पे germanium के केस में यहाँ पे four S two four P six है ना, तो इसको चार इलेक्ट्रॉन चाहिए अपने ओक्टेट को कंप्लीट करने के लिए। तो वो चार इलेक्ट्रॉन कहाँ से लेगा, germanium से लेगा। तो वो क्या करे, जो इसका साइड वाला germanium उसके पास भी चार ही हैं, ठीक है, तो वो क्या करेगा, एक इसका इलेक्ट्रॉन ले लेगा और इससे ये बॉन्डिंग बना देगा, ठीक है। ऐसे ही जो इधर जो germanium होगा उसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होगा, मीन्स उसके पास भी चार इलेक्ट्रॉन होंगे ना, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन इधर होगा उसका भी एम्प्टी, तो वो भी यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इसको इसके साथ शेयरिंग कर लेगा। मीन्स क्योंकि क्यों करेगा शेयर, इसको भी तो मिल रहा है ना एक इलेक्ट्रॉन, ये फिफ्टी फिफ्टी कर रहे हैं, ये इसको दे भी रहा है और ये इससे ले भी रहा है, ठीक है। तो मीन्स ये दोनों इलेक्ट्रॉन अब इनके दोनों के क्या हैं, शेयरिंग में है, इसके भी हैं और इसके भी हैं। ऐसे ही यहाँ पे इसका होगा एक, तो यहाँ पे क्या हुआ, जो ये वाला जो germanium है इसके ऐसे करके हमारे पास आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाते हैं और यहाँ पे हमारा जो ओक्टेट है वो कंप्लीट हो जाता है germanium का। अब हमें ये पता है कि germanium के केस में जो हमारा बैंड है, energy band gap, वो zero point seven two electron volt है। अब हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, अगर कंडक्टिविटी करवानी है तो यहाँ पे शेयरिंग तो हो गई हमारे इलेक्ट्रॉन्स की यहाँ पे, ठीक है। और जो हमारा ये क्रिस्टल है ये हमारा एज ए insulator काम करेगा कब तक, जब तक इनके बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो कोई भी अभी तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ही नहीं यहाँ पे, क्योंकि शेयरिंग और ये कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है यहाँ पे, तो, तो जब तक हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाने के लिए और कंडक्शन बैंड में जाके वो मूव करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ, फिर वहाँ पर हमारा करंट प्रोड्यूस होगा, तो तब तक कंडक्टिविटी कैसे कैसे बनेगी। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर पहले कुछ एनर्जी प्रोवाइड करवानी पड़ेगी और वो एनर्जी कैसी होगी, thermal energy होगी, ठीक है। तो अब हम क्या करें, अगर हम जीरो temperature पे इसको डिस्कस करने की कोशिश करें इस केस में, अगर हम जीरो temperature का केस लेते हैं, जीरो Kelvin temperature का, तब क्या होगा, energy band gap यहाँ पे जीरो पॉइंट सेवन टू है। वैसे तो हमने पहले भी पढ़ लिया था कि ये जो हमारे semiconductor हैं एज ए insulator काम करते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं होता कि जो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जंप कर जाए। तो जब वो जंप नहीं करेगा तो उस, वो उस, जो उसका energy band gap है उसी को क्रॉस नहीं कर पाएगा। जब उसको क्रॉस ही नहीं कर पाएगा तो वहाँ से करंट कैसे फ्लो होगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करें room temperature की, तो room temperature जैसे हमें पता है ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। तब वहाँ पे क्या होगा, जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स है ये कुछ thermal energy गेन करेंगे और यहाँ से ब्रेक होके इनका जो बॉन्ड है वो क्या होगा, यहाँ इनके कंडक्शन बैंड में चला जाएगा जो इलेक्ट्रॉन है, और फिर उस एनर्जी की हेल्प से उस इलेक्ट्रॉन की हेल्प से जब हम कोई इलेक्ट्रिकल फील्ड अप्लाई करेंगे तो वो अपोजिट जो वो मूव करना स्टार्ट कर देंगे इलेक्ट्रॉन, और उनके अपोजिट साइड में हमारे पास करंट प्रोड्यूस होगा और उसकी वजह से हमारे पास बिल्कुल small amount of electrical conductivity होगी, ठीक है। तो जो प्योर हमारे पास semiconductor होते हैं जिनको हम Intrinsic semiconductor बोल रहे हैं, उसकी लिमिटेशन क्या है? उसकी लिमिटेशन ये है कि इसकी जो कंडक्टिविटी होती है वो स्मॉल होती है, तो स्मॉल कंडक्टिविटी के कारण इसको हम कम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो Intrinsic semiconductor के केस में अगर हम room temperature की पे बात करते हैं, जो हमारा फर्मी लेवल होता है वो बिल्कुल बीच में एग्जिस्ट करता है। जैसे हमने ये कंडक्शन बैंड ले लिया, ये हमारा वैलेंस बैंड है, तो बिल्कुल यहाँ पे बीच में हमारा यहाँ पे क्या होगा, एनर्जी लेवल होगा, फर्मी एनर्जी लेवल। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या करेंगे, room temperature पे कुछ एनर्जी गेन करेंगे और वो यहाँ पे यहाँ तक प्रेजेंट हो जाएंगे, ठीक है। कंडक्शन बैंड से थोड़े से ऊपर तक जा सकते हैं वो ईजिली, उनके पास इतनी सफिशियंट एनर्जी है, ठीक है। तो इसलिए हमारा जो फर्मी लेवल है, जैसे कि हमें पता है फर्मी लेवल से नीचे वाले सारे जो एनर्जी लेवल होंगे वो सारे कंप्लीटली फिल्ड, और ऊपर वाले जितने एनर्जी लेवल होंगे वो सारे पार्शियली फिल्ड होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही यहाँ पे room temperature पे इनका बॉन्ड, कोवलेंट बॉन्ड टूटेगा, ब्रेक होगा, तो यहाँ पे एक एम्प्टी प्लेस भी होगा। तो जो एम्प्टी प्लेस होगा वो वो जो खाली जगह यहाँ पे कुछ वैकेंट स्पेस बन बचेगा। जैसे ये इलेक्ट्रॉन है, अब यहाँ से ये, या मान लो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन था, वो इलेक्ट्रॉन thermal energy गेन करके यहाँ से फ्री हो गया, ठीक है, कंडक्शन बैंड में चला गया। तो यहाँ पे ये क्या बन गया, यहाँ पे एक होल बन गया, ठीक है। इस एम्प्टी स्पेस को हम क्या बोलेंगे, होल, ठीक है, जो एक होलो सर्कल से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और जब हम इसमें एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड करवाएंगे तो हमारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स और जो होल्स हैं ये मूव करना स्टार्ट कर देंगे दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, और जिसकी हेल्प से हमारे पास क्या होगा, जो करंट है वो फ्लो करना स्टार्ट होगा। और वो जो करंट, फ्लो ऑफ करंट है उसकी डायरेक्शन क्या होगी, होल के साथ की होगी। जिस डायरेक्शन में हमारे होल मूव कर रहे हैं उसी डायरेक्शन में हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, और जो और करंट भी उसी डायरेक्शन में होगा, ठीक है। लेकिन जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन के हमारी ये अपोजिट होती है, ठीक है। मीन्स इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन और होल की डायरेक्शन अपोजिट होती है, इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के साथ अपोजिट होती है, इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन इलेक्ट्रिक करंट के साथ भी अपोजिट होती है, ठीक है। तो ये था हमारा जो फ्लो ऑफ करंट था कि वो हम कैसे करवा सकते हैं। यहाँ पे क्या होगा, जो नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स और होल हैं वो रिस्पॉन्सिबल होंगे यहाँ पे इंट्रिंसिक जो कंडक्टिविटी है उसके लिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, इससे आगे अगर हम देखें तो जैसे कि अब हम यहाँ पे ये देख रहे थे कि जो हमारे यहाँ पे क्या था, जो हम Intrinsic semiconductor की बात कर रहे हैं, वहाँ पे पहले कंडक्शन बैंड में कोई इलेक्ट्रॉन थे नहीं और वैलेंस बैंड में हमारे पास इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट थे, ठीक है, कम्प्लीटली फील्ड था। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो यहाँ पे जो इसमें जर, जैसे germanium का हमने एग्जाम्पल लिया था, germanium के पास यहाँ पे आठ इलेक्ट्रॉन आ चुके थे और वो क्या होगा, जैसे ही वहाँ पे हम room temperature की बात करते हैं तो room temperature पे वहाँ पे कुछ thermal energy ये गेन करेंगे और thermal energy गेन करके ये इलेक्ट्रॉन हमारा फ्री हो जाएगा और यहाँ पे एक स्पेस बन जाएगा जिसको हम होल से रिप्रेजेंट करेंगे और वो हमारा क्या बनेगा, होल बनेगा। अब क्या होगा, जैसे ही ये thermal energy के साथ conduction band में चलेगा ये तो इलेक्ट्रॉन्स, तो ये हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट कर दिया कि इलेक्ट्रॉन हमारा conduction band में चला गया, लेकिन यहाँ पे valence band में उसकी जगह क्या रह गया हमारे यहाँ पे होलो रह गया, ठीक है, होल्स, ठीक है। तो यहाँ पे होल है हमारे पास। तो अब क्या होगा, जैसे ही हम इस, ये हमारा एक कंडक्ट semiconductor है कंप्लीट, जैसे ही हम इसको इलेक्ट्रिक फील्ड में अब सप्लाई करवाते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड, तो क्या होगा, जो हमारे यहाँ पे एक साइड में हमारे पास नेगेटिव चार्ज होता है इलेक्ट्रिक फील्ड में, एक साइड में हमारे पॉजिटिव चार्ज होता है, तो पॉजिटिव चार्ज होल को रिपेल करेगा, तो मीन्स होल हमारे इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, और जो हमारे इलेक्ट्रॉन है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है तो नेगेटिव नेगेटिव को रिपेल करता है, तो जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इस डायरेक्शन में मूव करेंगे। तो जो इलेक्ट्रॉन और होल्स की डायरेक्शन है वो अपोजिट है, और ऐसे ही जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो भी क्या है, इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है, पॉजिटिव टू नेगेटिव, और हमारा करंट भी इस डायरेक्शन में और हमारे होल भी इसी डायरेक्शन में। तो ये था हमारा डायरेक्शन का कंसेप्ट। अब हमें ये पता लग गया कि जो हमारा semiconductor होता है उसके अंदर जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है वो किसकी वजह से है, जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स और जो होल पेयर्स प्रोड्यूस होते हैं thermal energy के कारण room temperature पे, ठीक है। तो इसकी वजह से हमारी क्या हो रही है यहाँ पे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। अब यहाँ जो Intrinsic semiconductor है उसके केस में जितने हमारे पास, जैसे जितने हमारे यहाँ से जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्री होके वैलेंस conduction band में जाएंगे तो उतने ही हमारे पास होल बनेंगे। जैसे एक और इलेक्ट्रॉन चला गया तो यहाँ पे होल बन गया, एक और इलेक्ट्रॉन चला गया तो यहाँ पे होल बन गया, ठीक है। तो जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्री होके जाएंगे उतने ही नंबर ऑफ हमारे पास क्या बनेंगे, होल्स बनेंगे। तो means number of electron equal होंगे नंबर ऑफ होल के, और वो इक्वल होगा एन आई के, मीन्स Intrinsic semiconductor के जो चार्ज कैरियर्स हैं उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो जो यहाँ पे एन ई और एन एच है ये नंबर डेंसिटी, नंबर डेंसिटी का मतलब कि इतने वॉल्यूम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, इतने वॉल्यूम में कितने नंबर ऑफ होल प्रेजेंट है, इस इतने वॉल्यूम में कितने number of intrinsic charge carrier represent है, तो ये उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब उसके बाद यहाँ पे कुछ डिफ़िकल्टी थी हमारी Intrinsic semiconductor के साथ, जो जिसके लिए हमें क्या ज़रूरत पड़ी, हमारे जो इन Extrinsic semiconductor हैं उनकी हमें ज़रूरत पड़ी। तो क्या क्या लिमिटेशन थी, तो पहली लिमिटेशन तो इसकी यही थी कि room temperature पे तो ये काम करता है सही, इसके अंदर मतलब जो चार्ज कैरियर्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं और ये इसकी जो कंडक्टिविटी है वो लो होती है। तो लो कंडक्टिविटी, अगर हमें ज़्यादा कंडक्टिविटी की ज़रूरत हो तब हम किसके साथ कैसे काम करेंगे, ठीक है। तो पहली तो इसकी जो लिमिटेशन थी वो ये थी। सेकंड लिमिटेशन ये थी कि जो प्योर semiconductor होता है इसके अंदर जो चार्ज कैरियर्स हैं हमारे वो जो कोवलेंट बॉन्ड हैं उनके टूटने की वजह से बनते हैं, और वो टूटते किस वजह से हैं, थर्मल मोशन की वजह से, मीन्स जो वहाँ, जो वहाँ पे thermal energy होगी तो वहाँ पे इनफ फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती, ठीक है, जो नंबर ऑफ जो चार्ज कैरियर्स हैं हमारे प्योर semiconductor में उनको कंट्रोल करने के लिए। जो सेकंड हमारे पास यहाँ पे लिमिटेशन है वो है हमारी कि जो प्योर semiconductor है इसके अंदर जो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इक्वल होते हैं नंबर ऑफ़ होल के, जो पॉसिबल नहीं हो, हो सकता कि प्योर semiconductor के अंदर कि large number of conduction electrons हो या फिर large number of conduction holes produce हो सकें, जिससे हम क्या करें जो हमारी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है उसको इंक्रीज करवा सकें। तो हमारी यहाँ पे क्या है, तीन हमारे पास लिमिटेशन है। फर्स्ट लिमिटेशन है इसकी लो कंडक्टिविटी है। सेकंड लिमिटेशन हमने पढ़ा कि जो यहाँ पे जो इसके बॉन्ड हैं वो सिर्फ thermal energy की वजह से ही ब्रेक हो सकते हैं। थर्ड जो इसकी लिमिटेशन है वो हमने पढ़ी यहाँ पे कि जो इसके नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ़ होल हैं वो इक्वल होंगे, ठीक है। मीन्स ये नहीं हो सकता कि हम लार्ज नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन लेके चले चल पड़े जिससे हमारी कंडक्टिविटी इंक्रीज हो सकती है, या फिर लार्ज नंबर ऑफ़ होल लेके चल सकें जिससे हमारी कंडक्टिविटी इंक्रीज हो सकती है। तो ओवरऑल पर्पज़ बस यही है कि यहाँ पे जो कंडक्टिविटी है वो बहुत स्मॉल होती है, तो यही इसकी सबसे बड़ी लिमिटेशन है। तो ये था हमारा Intrinsic semiconductor का कंसेप्ट। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे Extrinsic semiconductor के बारे में। तो आज के लिए इतना ही। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोज़ की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। नेक्स्ट वीडियो में हम फॉर्मेशन ऑफ होल पढ़ेंगे पहले तो, ठीक है, वो कैसे बनते हैं, और फिर उसके बाद हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे हमारा डोपिंग का जो कंसेप्ट है जिसकी हेल्प से हमारे पास Extrinsic semiconductor आते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।